अच्छा गुरुजी, कल बातचीत में आपने एक और विषय का ज़िक्र किया था, वो था कि अपना जन्मदिन कैसे मनाएँ। तो उसके बारे में भी हम सबको थोड़ा सा जानकारी दें। आपने इस विषय में एक लेख भी लिखा था।
हाँ मैंने एक किताब भी इस बारे में लिख, लिखी थी कि बच्चों का जन्मदिन कैसे मनाएँ। हम पाश्चात्य दृष्टि से बच्चों का जन्मदिन मनाते हैं, वो हमारी परंपरा के अनुकूल नहीं है। सबसे पहली बात यह है कि हम बच्चों के सामने जब रखते हैं तो उसमें मोमबत्ती रखते हैं और मोमबत्तियों में फूंक मार करके उनको बुझाते हैं। फूंक मार के दीपक बुझाना हमारे यहाँ तेरहवीं में जब बच्चा कोई जो आदमी मरता है तो उसका जो चिराग जलाया जाता है तो उसको फूंक मार करके बुझाया जाता है। और पंजाब में तो गाली ये दी जाती है। हमारे, हमने जब किताब बेचने गए तो हमने पंजाब से पूछा, तुम जब लड़ती हो तो क्या गाली देती हो? तो कहने लगे, हमें कोई याद थोड़ी है गाली क्या देते हैं। हमने कहा, हमने सुना है आप ये गाली देते हो तेरा दीवा ही गुल हो जाए, यानी तेरे घर में कोई चिराग जलाने वाला रहा है, तेरे घर का दीवा गुल हो जाए। तो दीवा गुल करना जो है ये बहुत बड़ी गाली है। फूंक मार करके दीवा मत बुझाओ। जब चिराग जलाओ तो बत्ती को पीछे खींच लो, चिराग अपने आप बच जाएगा, लेकिन फूंक मत मारो। फूंक मारने का मतलब है आप अपने घर का दीवा गुल, गुल कर रही है। रहे हो ना कुल कोई रो न हारा। तो दीपक में इस तरह से, और अब जो है यही हो गया है कि मोमबत्ती जले तो एकदम वो कहते हैं सिन्हा जी ने मना किया था मोमबत्ती फूंक मार के मत बुझाना। वो दूसरी औरतों को मना कर देती हैं कि रुक जाओ, ऐसे मत बुझाओ मोमबत्ती। तो हमने कहा मोमबत्ती बुझाओ नहीं, जलाओ। बच्चा अगर आपका बहुत बड़ा घर में जगह नहीं है तो जला के बाहर रख दो, तो जो भी उधर से गुजरेगा, आज तो आपके घर में दिवाली है, क्या बात है, बड़ा अपने मोमबत्ती बाहर लगा के दीपक कि जी हमारे बच्चे का जन्मदिन है। तो जो नहीं भी आशीर्वाद देते हो, जी अंदर है तेरा बालक भैया, बड़ी उम्र हो उसकी, उम्र दराज हो। इसके बाद हमने कहा कि मोमबत्ती में एक और बात होती है, मोमबत्ती जब तक जलेगी उसमें से बूंदें टपकती रहती हैं। तो जिन बच्चों के जन्मदिन पर मोमबत्ती जलाई जाएगी वो हमेशा रोते ही रहेंगे। उन्हें दो लाख का पैकेज भी मिल गया तो कहेंगे गुजारा नहीं होता, क्या करें, रो रहे हैं सारे, सिर पीट रहे हैं। तो इसलिए दीपक जलाओ। दीपक में ऐसी बात नहीं होती, दीपक में कभी बूंदें नहीं जलती, दीपक कभी नहीं रोता, प्रकाश। तो उस बच्चे के जीवन में सदा प्रकाश रहे, और प्रकाश रहेगा तो क्या करेगा वो बच्चा, वो हज़ार रुपये भी अगर मिल रहे हैं उसका तनख्वाह के तो कहेगा भगवान अच्छी दाल रोटी दे रहा है, गुजारा खूब हो रहा है। और तीसरा हमने कहा था कि केक काटना ये भी वर्जित करो।
विदेश में कहीं भी चले जाओ, वहाँ अच्छी मिठाई नहीं बनती। वहाँ सबसे बढ़िया मिठाई केक होती है। और भारत में ये होगा कि बच्चा अच्छी से अच्छी मिठाई लाए तो बच्चे को उस दिन ये कह दो कि बेटा तुम अपने पसंद से अच्छी मिठाई ले आओ तो कोई मूर्ख बच्चा भी केक नहीं लाएगा। तो सब दिन चंगे, त्योहार के दिन नंगे। और दिनों में तो खूब मिठाई खिला रहे हो, जिस दिन जन्मदिन उस दिन केक घटिया मिठाई ला कर रख दी। तो इसलिए कुछ खोया लिया हो या कोई चीज़ लिया हो, उनकी पिंडी बना करके रख दो, बच्चा उसे काटेगा और सबको बांटेगा। तो किताब हमारी काफ़ी बिकी, वो बहुत बिकी। और जहाँ नहीं भी बिकी थी वो भी दो औरतें एक दूसरे कह देती हैं कि मोमबत्ती जलाएगी तो मोमबत्ती रोती रहेगी, सारी उम्र तेरा बालक रोएगा। तो दीपक जला।
जी गुरु जी।